तो जय हिंद दोस्तों, दिस इज़ रविशंकर और आज हम लोग शुरू करते हैं चैप्टर 18 CDP CTET, जिसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे इसके एमसीक्यू के बारे में। और ये चैप्टर का नाम है बच्चा एक समस्या समाधक तथा एक वैज्ञानिक अन्वेषक के रूप में, यानी child as a problem solver and a scientific investigator. So लिखा है, इरफान खिलौनों खिलौनों को तोड़ता है और उसके पुर्जों को देखने के लिए उन्हें अलग-अलग कर देता है। आप क्या करेंगे? पहला, उस पर हमेशा नज़र रखेंगे। दूसरा, उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचित करेंगे। तीसरा, उसे समझाएंगे कि खिलौनों को तोड़ना नहीं चाहिए। या चौथा, इरफान को खिलौनों से कभी भी नहीं खेलने देंगे। तो इसका सही जवाब हमें पॉजिटिव टैग में खोजना है। तो इसका सही जवाब होगा उसके जिज्ञासु स्वभाव को प्रोत्साहित करेंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में संचित करेंगे। कोई बच्चा अपने द्वारा निश्चित की गई सर्वोत्तम विधि का प्रयोग करता है। पहला, समस्या समाधान के लिए। दूसरा, स्कूल छोड़कर भाग जाने के लिए। तीसरा, एक पक्षीय चिंतन के लिए। चौथा, उपयोग सभी। तो इसका तो इसका सही जवाब क्या होगा? समस्या समाधान के लिए। चिंतन तथा तर्क का उद्देश्य है समस्या को जटिल बनाना, स्वयं को समाप्त करना, समस्या का समाधान करना या संज्ञान का अंत करना। तो इसका सही जवाब होगा चिंतन का अर्थ है आ, समस्या का समाधान करना। समस्या समाधान वह प्रतिमान है जिसमें तार्किक चिंतन निहित होता है। निम्न में से यह कथन किसका है? स्टेनले, स्किनर, पियाजे या पावलोव। तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट स्टेनले। लिखा है कि किसी समस्या के संभावित समाधान का परीक्षण कहाँ किया जाता है? प्रयोगशाला में, कहीं पर भी, विद्यालय में या घर पे। तो इसका सही जवाब मैं बता दूं ऑप्शन नंबर सेकंड होगा। आपकी कक्षा का एक बच्चा किसी समस्या को समझने का प्रयास कर रहा है, आप उस बच्चे के विषय में क्या कहेंगे? बच्चा सामान्य सोच वाला है, बच्चे की बुद्धि लब्धि सत्तर से कम है, बच्चे में वैज्ञानिक सोच का विकास हो रहा है या बच्चे का मन पढ़ाई में ना लगकर इधर उधर की बातों पर लगता रहता है। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर थर्ड होगा कि बच्चों में वैज्ञानिक सोच का क्या हो रहा है, विकास हो रहा है, इसलिए वो समझ समस्या को समझने की कोशिश कर रहा है। एक बच्चा अपने खिलौनों को तोड़कर उन्हें पुनः नए तरीके से जोड़कर कई प्रकार की वस्तुएं बना लेता है। उस बालक के संदर्भ में आपकी राय क्या है? पहला, उसे ऐसा करने से रोका जाना चाहिए ताकि उसका ध्यान पढ़ाई में लगे। दूसरा, बच्चों में वैज्ञानिक अन्वेषक के गुण है एवं इसमें विकास के लिए उसे प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। तीसरा, बच्चे की शिकायत उसके अभिभावकों से की जानी चाहिए ताकि वो खिलौना ना दे। या चौथा, बच्चों की शिकायत प्रिंसिपल से की जानी चाहिए कि वो खेलता रहता है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, बच्चों में वैज्ञानिक अन्वेषक के गुण है एवं इसमें विकास के लिए उसे प्रोत्साहित किया जाना चाहिए।
एक बच्चा माचिस के खाली डिब्बों में कई प्रकार की वस्तुएं बनाकर खेलता है, उस बच्चे के संदर्भ में आपकी राय क्या है? पहला, उसमें वैज्ञानिक अन्वेषक के गुणों का विकास हो रहा है। दूसरा, वो पढ़ने में से कतराता है एवं खेलते रहता है, उसके माता पिता उसकी पढ़ाई पर ध्यान नहीं देते या उसे खेल के दूर, खेल से दूर कर पढ़ाई में लगाने की आवश्यकता है। तो इसका सी जवाब पॉजिटिव टैग में फर्स्ट है कि उसमें वैज्ञानिक अन्वेषक के गुणों का विकास हो रहा है। बालक में वैज्ञानिक अन्वेषक के गुणों का विकास क्यों किया जाना चाहिए? पहला, उसे खेलों से दूर करने के लिए, उसमें वैज्ञानिक स्वभाव विकसित करने के लिए, उसे पढ़ाई में व्यस्त रखने के लिए, उसे शरारत करने से रोकने के लिए। तो इसका सी जवाब होगा उसमें वैज्ञानिक स्वभाव विकसित करने के लिए बालक में वैज्ञानिक अन्वेषक के गुणों का विकास करना चाहिए या किया जाना चाहिए। जब कोई बच्चा अपनी समस्या का समाधान स्वयं करने लगता है तो उसमें निम्न में से कौन सा गुण विकसित हो जाता है? पहला, वैज्ञानिक अन्वेषक का, प्रतिशोध का, ईर्ष्या का या समस्या का। तो इसका सही जवाब होगा वैज्ञानिक अन्वेषक का। बच्चों में वैज्ञानिक सोच का विकास करने के लिए आवश्यक घटक है। बच्चों के समक्ष छोटी छोटी समस्या रखी जाए, बच्चों के द्वारा किए गए संभावित समाधानों का परीक्षण किया जाए, बच्चों को संभावित समाधानों के निर्माण हेतु प्रेरित किया जाए। तो यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि तीनों स्टेटमेंट सही है, यानी उपयोग सभी। स्किनर ने समस्या समाधान की वैज्ञानिक विधि को कितने भागों में बांटा है? तो बी एफ स्किनर ने समस्या समाधान की विधि को आ, टोटल छः भागों में बांटा है। ये आने वाली वीडियोस में हम लोग डिस्कस करेंगे ये छः भाग कौन-कौन से हैं। बच्चे के सीखने की प्रक्रिया में इनमें से किसका महत्वपूर्ण योगदान है? पहला केवल माता-पिता का, दूसरा केवल शिक्षक का, मात-, तीसरा माता-पिता एवं शिक्षक का, या चौथा केवल मित्र का। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जिस जहाँ पर भी केवल टैग आ जाए तो उसे नेगेटिव टैग माना जाता है। तो इसका मतलब है कि फर्स्ट वाला, थर्ड वाला और फोर्थ वाला गलत है और सेकंड वाला जवाब सही है। शिक्षार्थियों का आत्मनियमन डैश की ओर संकेत करता है। विद्यार्थियों के व्यवहार के लिए विनिमय बनाना, विद्यार्थी निकाय द्वारा बनाए गए नियम विनिमय, तीसरा स्व अनुशासन और नियंत्रण, चौथा अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की उनकी योग्यता। तो इसका सी जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, अपने सीखने का स्वयं पर्यवेक्षण करने की उनकी योग्यता। डैश के द्वारा निपुणता अभिविन्यास को प्रोत्साहित किया जा सकता है। शिक्षार्थियों के व्यक्तिगत प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने पर, शिक्षार्थियों की सफलता की परस्पर तुलना करने से, गृह कार्य के रूप में बहुत अधिक अभ्यास सामग्री देकर या अनपेक्षित परीक्षा ले करके। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर शिक्षार्थियों के व्यक्तिगत प्रयासों पर ध्यान केंद्रित करने से।
किस प्रकार से एक अध्यापिका बच्चों को बेहतर समस्या समाधानकर्ता बनने में सहायता कर सकती है? बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना और उनका हल करते समय सहयोग देना, समस्याओं का समाधान करने के लिए वस्तु रूप में पुरस्कार देना, बच्चों को पाठ्य पुस्तक में समस्याओं का उत्तर देखने के लिए प्रोत्साहित करना, या चौथा विद्यार्थियों के सामने प्रस्तुत सभी समस्याओं का सही समाधान उपलब्ध कराना। तो बेहतर समस्या समाधान की बात हुई, यानी कि बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट हमें यहाँ पे करना है। तो बच्चों को विविध प्रकार की समस्याओं का समाधान करने के मौके देना तथा उनका हल करते समय सहयोग देना। तो मौका देना और सहयोग देना क्या होता है? अपॉर्चुनिटी देना और चांस देना, ये सब क्या है? पॉजिटिव टैग है। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। विद्यार्थियों को स्वतंत्र रूप से चिंतन करने तथा प्रभावी शिक्षार्थी बनने में सक्षम बनाने हेतु शिक्षक के लिए महत्वपूर्ण है कि विद्यार्थियों को सिखाना कि किस प्रकार के अपने अधिगम का अनुवीक्षण करें। विद्यार्थियों के द्वारा प्राप्त की गई प्रत्येक सफलता के लिए उन्हें पुरस्कार देना, छोटी छोटी इकाइयों या खंडों में जानकारी प्रदान करना, एक संगठित तरीके से जानकारी को प्रस्तुत करना ताकि पुनः स्मरण करने में सरल हो। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, छोटी छोटी इकाइयों या खंडों में जानकारी प्रदान करना, विद्यार्थियों को स्वतंत्र रूप से चिंतन करने तथा प्रभावी शिक्षार्थी बनने में सक्षम बनाने हेतु शिक्षक के लिए महत्वपूर्ण घटक है। लिखा है, यदि कोई शिक्षिका चाहे तो उसके विद्यार्थी समस्या समाधान कौशल प्राप्त कर ले तो विद्यार्थियों को ऐसे क्रियाकलापों में लगाना चाहिए जिनमें प्रत्यास्मरण, रटना और समझना। तो यहाँ रटना नेगेटिव टैग है, गलत है। बहुविकल्पी प्रश्न वाले स्तरीकृत कार्य परीक्षक हो, ड्रिल और अभ्यास या पूछना, तर्क करना और निर्णय लेना। तो बहुविकल्पी गलत है, ड्रिल और अभ्यास ये भी गलत है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर फोर्थ, पूछना, तर्क करना और निर्णय लेना, ये सबसे बेस्ट ऑप्शन इसमें है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप सबको A-One Shiksha से जय हिंद।